अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप घर पर ही toner बना सकते हैं। toner हमारी स्किन के लिए कितना ज़रूरी है ये वो लोग ज़्यादा बेहतर समझेंगे जो सी टी एम रूटीन को फॉलो करते हैं। सी टी एम रूटीन यानी क्लिनजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग। मैं आज cucumber toner बनाने वाली हूँ। जैसा कि आपको पता है कि गर्मियाँ शुरू हो गई हैं, ऐसे में हमारी स्किन काफ़ी झुलस जाती है, रेडनेस आ जाती है, उस पर काफ़ी ज़्यादा हीट होने लगता है हमारा फेस। तो ये toner आपको इंस्टेंट कूलिंग और फ्रेशनेस फील करवाएगा। साथ ही साथ ये आपको देगा एक्स्ट्रा ग्लो। अगर आपको open pores की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर हो जाएगी और आपके कॉम्प्लेक्शन को भी इक्वल करेगा। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आपके दाग धब्बों को भी लाइटन करेगा ये। ये toner है सभी स्किन टाइप वालों के लिए, लेकिन oily, combination और एक्ने प्रोन स्किन वालों के लिए तो ये बेस्ट है। उनकी स्किन पर एक काफ़ी अच्छा वर्क करेगा। आपको इसे बनाकर फ्रीज़ में रखना है और फ्रीज़ में रखने से इसकी शेल्फ लाइफ तो बढ़ती है, साथ ही साथ आपको एक अच्छा सा ठंडा ठंडा कूलिंग इफेक्ट भी मिलता है। मैंने यहाँ स्प्रे बोतल में इसे स्टोर किया है। अगर आपके पास स्प्रे बोतल नहीं है तो आप किसी भी कंटेनर में रख सकते हैं इसे और कॉटन की हेल्प से अपने फेस पर लगा सकते हैं। दिन में तीन से चार बार आपको इसे अपने फेस पर स्प्रे करना है। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप दिन में दो बार तो ज़रूर कीजिएगा इसे। और हाँ, अगर आपने सनस्क्रीन या मॉइस्चराइज़र भी लगाया तो आप उसके ऊपर भी इसे स्प्रे कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल sahnaz parveen को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही इस बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। मैं इस चैनल पर अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाती रहती हूँ। आपको लेना है एक फ्रेश खीरा यानी cucumber और इसे कट करके मिक्सी के जार में डालना है। यहाँ पर मैंने खीरे को काट लिया है। अब मैं इसे पीस कर इसका एक पेस्ट बना लूँगी। आ, ये देखिए कितना फाइन पेस्ट बन गया है। आ, अब इसे छान लेना है और इसका सारा जूस निकाल लेना है। आ, अब यहाँ पर मैं सारा खीरे का जूस निकाल रही हूँ। आप कॉटन के कपड़े से भी निचोड़ कर उसका रस निकाल सकते हैं, उससे काफ़ी अच्छे से निकल जाता है। आ, तो देखिए यहाँ पर हमें सारा जूस निकाल लिया है। इसके बाद इसमें मैं हाफ़ लेमन जूस ऐड करूँगी। देन आपको लेना है कुछ पुदीने की पत्तियाँ और उसे कूट कर उसका रस निकाल कर इसमें ऐड करना है। पुदीने की पत्तियों को डालने से काफ़ी कूलिंग इफेक्ट मिलेगा आपको और ये हमारे दाग धब्बों को भी लाइटन करता है। लास्ट आपको इसमें दो चम्मच ऐड करना है रोज़ वाटर। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद इसे एक स्प्रे बॉटल में भरना है।
आपको इसे यूज़ करते हुए हमेशा शेक करना है ताकि इसके जो पार्टिकल नीचे बैठ जाते हैं वो अच्छे से पूरे toner में मिक्स हो जाए। और यूज़ करने के बाद आपको इसे फ्रीज़ में रखना है। तो ये था homemade cucumber toner और आप इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। कुछ पूछना हो तो कमेंट करिएगा। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड अल्लाह हाफिज़।